किसान देश का अन्दाता है तो श्रामिक और कंगार देश का राष्टर में ना था हर देश वासी को असीन दर्द हुआ जब हजारों श्रामिक भाईयों और बहेनों को सेक्रों किलोमीटर भूके प्यासे मजबूरी में पैदल घर दापस जाते देखा मुझे मालूम है कि आज भी देश के अलग-अलग कोनों में लाखो श्रामिक भाईयों और बहेन मुश्किन में फसे हैं और कुरोनम हमारी के इस समय में घर वापस जाने के लिए इंतजार कर रहे हैं साधन और तैसा तो दूर की बात है पूरे राशन तक की व्यावस्था नहीं और नहीं लोगदान की इस घरी में कान का कोई इंतजार आए दिन जब देश के अलग-अलग कोनों से उत रही है हमारे श्रामिक भाई और बहेनों की आवाज और तीरा को हम सब सुनते देखते हैं तो लगता है कि यह आवाज परिवार के एक सदास्य की है यह आवाज एक मां की है एक बेटे की है जो अपने बच्चो पक्नी मां बाब तक पहुँचना चाहता है इस तुकार में सच मुझ हम सब का दिल छुआ है मुझे और हर साथी को यह देखकर और भी पीड़ा कुथी कुथी है कि संकत की इस घड़ी में भारत सरकार रेल मंट्राले घर वापस लौप में के लिए रेल यात्र का किराया और स्पेशल चार्ज वसूल रहे है उमीद थी कि दाम में आए हजारो करोर रुपे पर पहला आदिकार हमारे वराष्ट निर्मताओं का होगा और इस पैसे का इस्तमाल अब सब को सुरक्षित और निशूर्क रेल यात्रा के लिए सबसे पहले किया जाएगा पीरा यह भी है कि ऐसा हुआ नहीं यह विकर्ट हालाच देखकर कंगर्स पार्टी में मिरने लिया कि हर प्रदेश में जरूरत मंद श्रामिक भाईयों और बहनों के घर लौट में की उरेल यात्रा का खर्च उठाएंगे मैं उमीद करती हूँ कि आप सब जल्दी से जल्दी अपने प्रियजनों के पास पहुँच पाएंगे महात्मा गांदी ने कहा था कि खूद को खोजने का सबसे अच्छा तरीका है खूद को दूसरों की सेवा में खोद हो सेवा का ये संकल्प ही हमारे श्रामिक भाई और बहनों को उनके घर तक सुरक्षित वापस पहुचाने की हमारी प्रेड़ना है इस करताविय को हम मजबूती से निबाएंगे जैहिंट